तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे हो गए यार। तो आज की इस वीडियो में मैं पांच ऐसे स्मार्टफोन्स के बारे में बात करने वाला हूँ ना, जो शायद दोस्तों वक्त से पहले लॉन्च हो गए थे। कि ये सभी फ़ोन में दोस्तों आपको काफ़ी कमाल के फीचर्स वगैरह देखने को मिल जाता है, डिज़ाइन वगैरह सब कुछ दोस्तों, लेकिन ये सभी फ़ोन वक्त से पहले लॉन्च होने के कारण फ्लॉप हो गए हैं। तो चलो यार देखते हैं ये सभी पांच फ़ोन कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों जो सबसे पहला फ़ोन निकल के आता है ना, वो इंडियन बेस्ड कंपनी की तरफ से आता है यार, क्रू मार्क वन। जी हाँ दोस्तों, इस फ़ोन का नाम यही है। जब ये फ़ोन लॉन्च हुआ ना तो कंपनी का दोस्तों दावा था कि ये आपको प्रॉमिस करती थी कि ये हर महीने आपको एक अपडेट देगी, जिसके वजह से ये फ़ोन बिल्कुल नया हो जाएगा, यूआई वगैरह पे पूरी तरह से चेंज हो जाएगा। जैसे दोस्तों कि हम मान लो रोम फ्लैश करते हैं तो पूरा यूआई चेंज हो जाता है ना, कुछ वैसा ही। और दोस्तों ये कंपनी का कहना था कि ये आपसे फीडबैक लेगी और जो जो फीचर्स आपको चाहिए वो सभी फीचर्स ये ऐड करके आपको देगी। लेकिन दोस्तों फ़ोन जब लॉन्च हुआ तो ऐसा कंपनी कर नहीं पाई और पूरी तरीके से ये बात उनकी फ्लॉप साबित हुई और ये फ़ोन भी फ्लॉप हो गया और एक फ़ोन से ज़्यादा कंपनी लॉन्च भी नहीं कर पाई। तो दोस्तों ये था क्रू मार्क वन। अगर ऐसा होता दोस्तों हर महीने अपडेट मिलता और बिल्कुल नया फ़ोन हो जाता तो ये काफ़ी कमाल की बात हो जाती। तो लिस्ट में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों अगला फ़ोन आता है नेक्स्ट बीट रॉबिन की तरफ से। जी हाँ दोस्तों, फ़ोन का नाम नेक्स्ट बीट रॉबिन ही है। इस फ़ोन में दोस्तों आपको इंटरनली थर्टी टू जी बी का इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाता था और फ़ोन काफ़ी ज़्यादा यूनिक कॉन्सेप्ट के साथ में आता था यार। फ़ोन पूरा प्लास्टिक बॉडी से बना था, सब कुछ बिल्कुल प्लास्टिक का, आप अगर हाथ से तोड़ते फ़ोन को तो फ़ोन पूरी तरीके से टूट भी जाता। तो दोस्तों ये कंपनी दावा करती थी कि आपको हंड्रेड जी बी तक का क्लाउड स्टोरेज देगी, मतलब कि सोच लो यार हंड्रेड जी बी क्लाउड स्टोरेज, और जितना भी आपके फ़ोन में वीडियो, फ़ोटो, ऐप वगैरह सब कुछ होगा तो सबको बैकअप करके क्लाउड स्टोरेज में रखेगी, जिसके वजह से दोस्तों आपका फ़ोन पूरी तरीके से भरेगा नहीं। लेकिन दोस्तों कंपनी ऐसा कह तो रही थी लेकिन फ़ोन ज़्यादा चला नहीं यार और बिल्कुल फ्लॉप हो गया। यहाँ तक कि दोस्तों कंपनी भी बिक गई है। तो ये था दोस्तों नेक्स्ट बीट रॉबिन, जो कि सोच से आगे चलती थी ये। तो दोस्तों अगला फ़ोन आता है ना जो थोड़ा सा अजीब कंपनी का नाम है यार दोस्तों, यूकी टेल है दोस्तों कंपनी का नाम, यूकी टेल के टेन थाउजेंड। तो दोस्तों इस फ़ोन का खासियत ये था कि इस फ़ोन में आपको दस हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती थी, फीचर्स भी काफ़ी अच्छा था और कंपनी दावा करती थी दोस्तों कि इसमें आपको पंद्रह दिन का बैकअप मिलेगा अगर आप एक बार फ़ोन को फुल चार्ज कर लेते हो नॉर्मल यूजेस पे। और अगर आप फ़ोन को दिन भर भी टिपते रहते हो ना यार तो आपको कम से कम तीन दिन से ज़्यादा का बैकअप मिलेगा ही। लेकिन यार इसमें प्रॉब्लम ये हुआ, फ़ोन तो काफ़ी अच्छा था लेकिन फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बल्कि मोटा हो गया था, जिसके वजह से लोग फ़ोन को लेना पसंद नहीं किए और ये दोस्तों फ़ोन पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया। लेकिन यार अगर हम अभी देखें तो अभी हमें सैमसंग जैसे फ़ोन में छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है। M thirty one, M thirty one S में यार छः हज़ार एम एच की बैटरी देखने को मिलती है और वो दिन दूर नहीं है कि दस हज़ार एम एच की बैटरी हमें फ़ोन में देखने को मिलेगी और फ़ोन मोटा भी नहीं होगा। तो देख सकते हो टेक्नोलॉजी कहाँ से कहाँ पहुँच गई है और वो टेक्नोलॉजी दोस्तों कितना फ्यूचरिस्टिक फ़ोन उसी समय लॉन्च हो चुका था। तो ये तो दोस्तों हो गई दस हज़ार एम एच वाली फ़ोन के नाम। तो दोस्तों अगला फ़ोन जो आता है ना वो अभी के सिचुएशन के हिसाब से काफ़ी सही टेक्नोलॉजी के साथ में आता था यार। थोड़ा सा अजीब नाम है, क्योरो डिग्नो रेफरे। जी हाँ दोस्तों, यही फ़ोन का नाम है, क्योरो कंपनी की तरफ से आता था। और दोस्तों इसने वॉशेबल फ़ोन लॉन्च किया था। जी हाँ दोस्तों, वॉशेबल फ़ोन। आप फ़ोन को पानी में डुबा ही नहीं, साबुन और सरफ के साथ धो भी सकते थे। आप सोच रहे होगे यार जो भी वाटरप्रूफ फ़ोन होता है उसे हम साबुन सरफ से धो ही सकते हैं, लेकिन नहीं दोस्तों, अगर साबुन या सरफ से आप वाटरप्रूफ फ़ोन को धोगे अभी तो पानी फ़ोन के अंदर चला जाएगा, क्योंकि कुछ केमिकल रिएक्शन वगैरह और पानी का घनत्व वगैरह घट बढ़ जाता है, जिसकी वजह से ऐसा होता है। मैं साइंस तो नहीं पढ़ा रहा हूँ यार, लेकिन हाँ दोस्तों वॉशेबल फ़ोन लॉन्च किया था। और अभी जैसे कोरोना सिचुएशन फैला हुआ है ना यार, अगर ये टेक्नोलॉजी सभी फ़ोन के साथ में आ जाता तो कितना अच्छा होता है यार। हम अपना फ़ोन निकालते और साबुन के साथ धो देते, सारा कोरोना ख़त्म। लेकिन यार ये भी उतना चल नहीं पाया, कंपनी फेमस नहीं हो पाई और फ़ोन पूरी तरीके से फ्लॉप हो गया। हमारे लिस्ट में जो सबसे खतरनाक फ़ोन आता है ना यार, वो आता है ट्यूरिंग फ़ोन। जी हाँ दोस्तों, इस फ़ोन का स्पेसिफिकेशन सुनोगे ना आपका भी दिमाग उड़ जाएगा। तो दोस्तों इस फ़ोन में आपको बारह जीबी का रैम देखने को मिलता था। जी हाँ दोस्तों, उसी समय बारह जीबी का रैम और दोस्तों वन टीबी का स्टोरेज देने का वादा किया गया था। एक्चुअली में दोस्तों ये फ़ोन लॉन्च हुआ ही नहीं था, लेकिन इसका कॉन्सेप्ट और स्पेसिफिकेशन पहले ही आ चुका था। वन टीबी का स्टोरेज था और दोस्तों ये फ़ोन एंड्रॉयड पे नहीं चलता, किसी और इसी इनके खुद के सॉफ्टवेयर पर चलता दोस्तों। और इसमें आपको इनका खुद का असिस्टेंट भी देखने को मिलता है, जैसे गूगल असिस्टेंट है यार, कुछ वैसा ही उसका नाम एस एल एल एन रखा गया था। ये दोस्तों इतना कमांड मानता है कि आपका फ़ोन को ऑन और ऑफ भी कर देता। और दोस्तों इस फ़ोन में कहा जा रहा था कि 60 मेगापिक्सल का सिक्सटी सिक्स जीरो दोस्तों ट्रिपल कैमरा देखने को मिलेगा और फ्रंट में डुअल कैमरा होगा यार। और दोस्तों इसमें आपको ग्रेफीन की बैटरी देखने को मिलेगी और कुछ और टेक्नोलॉजी के साथ में आता है इसमें बैटरी दोस्तों। और यहाँ तक कि दोस्तों कहा गया था इसमें आपको स्नैपड्रैगन एट थर्टी दो प्रोसेसर लगे हुए मिलते यार। मतलब ये इतना खतरनाक फ़ोन हो जाता ना दोस्तों, अगर लॉन्च हो जाता। अभी तक तो दोस्तों ये फ़ोन लॉन्च हो ही नहीं पाया, क्योंकि यार कुछ ज़्यादा ही फेंक दिया गया था इस फ़ोन के बारे में। अगर दोस्तों लॉन्च हो जाता तो ये आईफोन के जो अभी सबसे लेटेस्ट आईफोन है उसको भी पीछे छोड़ देता, मगर दोस्तों ऐसा कंपनी ने किया नहीं, फ़ोन कभी लॉन्च हुआ ही नहीं। और दोस्तों कहा तो ये भी गया था कि इस फ़ोन में आपको चार चार सिम भी लगाने को मिल जाएगा, लेकिन ये फ़ोन आया ही नहीं। तो दोस्तों यही पांच अजीबोगरीब फ़ोन थे जो कि एक तो फ़ोन दोस्तों अभी तक लॉन्च भी नहीं हुआ है, बाकी चार थे जो दोस्तों समय से आगे की सोचकर फ़ोन को लॉन्च किए थे। तो यही सब फ़ोन थे यार, काफ़ी कमाल के फ़ोन थे। आपको इन पांचों में से सबसे अजीबोगरीब कौन सा लगा? मेरे को तो दोस्तों पाँचवा नंबर वाला लगा जो अभी तक लॉन्च हुआ ही नहीं है। आपकी क्या सोच है दोस्तों, आपको कौन सा फ़ोन अजीब लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। और हाँ दोस्तों, कोई सवाल हो इस चैनल से रिलेटेड, इस वीडियो से रिलेटेड वो भी कमेंट बॉक्स में लिख देना। इस वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किया है, क्या करो यार, जाकर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ, जिससे कि जब भी कोई वीडियो अपलोड करूंगा तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा और पता चल जाएगा BhADANI TECH ने वीडियो अपलोड किया। आप लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं अंकित भदानी आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।